दोस्तों नमस्कार, rajeshsirclasses में आपका स्वागत है। महत्वपूर्ण प्रश्न कक्षा 10 हिंदी। यदि board exam 2024 में आप अधिक से अधिक नंबर लाना चाहते हैं, वो भी कितना, 90 से 95 प्रतिशत, तो पूरा वीडियो देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आप नए हैं तो। पहला प्रश्न, यात्रा के पन्ने किस विधा पर आधारित रचना है? यात्रा के पन्ने यात्रा वृत्त विधा पर आधारित रचना है, जिसके रचनाकार राहुल सांकृत्यायन है। यात्रा के पन्ने की विधा क्या है तो लिखेंगे आप, यात्रा जो है वृत्त विधा पर आधारित रचना है। इसके रचनाकार राहुल सांकृत्यायन है, इसके लेखक राहुल सांकृत्यायन है। दूसरा प्रश्न, सरस्वती पत्रिका किस युग में प्रकाशित हुई? तो सरस्वती पत्रिका द्विवेदी युग में प्रकाशित हुई। सरस्वती पत्रिका क्या है? द्विवेदी युग में प्रकाशित हुई। यह एक मासिक पत्रिका थी, यानी प्रति महीने ये पत्रिका निकलती थी। अगला प्रश्न है, ठलुआ क्लब के लेखक का नाम लिखिए। ठलुआ क्लब के लेखक का नाम लिखिए। बाबू गुलाब राय, इसके लेखक हैं बाबू गुलाब राय। इसकी विधा क्या है? यह निबंध है। इसकी विधा क्या है? निबंध है। तो एक एक प्रश्न में दो दो बहुविकल्पी आएंगे। रीतिकाल के दो कवियों के नाम लिखिए। तो महत्वपूर्ण नाम है बिहारी एवं केशव। अगला जो प्रश्न आपके सामने है, आवारा मसीहा के लेखक का नाम क्या है? तो आवारा मसीहा के लेखक हैं विष्णु प्रभाकर। आवारा मसीहा की विधा जीवनी है। इसकी विधा यदि पूछी जाएगी तो ये एक जीवनी है। अगला प्रश्न है, एक घूंट के रचनाकार कौन है? एक घूंट के रचनाकार कौन है? तो एक घूंट एकांकी नाटक है। इसकी विधा पूछी जाएगी तो ये एकांकी नाटक है, जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला प्रश्न है, किसी एक महिला कहानीकार का नाम लिखिए। किसी एक महिला कहानीकार का नाम लिखिए। तो देख लीजिए, मन्नू भंडारी, शिवानी, मैत्रेयी, पुष्पा इत्यादि ये महत्वपूर्ण महिला कवियों के नाम हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं अगले प्रश्न पर। हिंदी की प्रथम कहानी का नाम क्या है? महत्वपूर्ण प्रश्न है, very very important for board exam 2024।
रानी केतकी की कहानी, प्रथम कहानी क्या है हिंदी की? रानी केतकी कहानी, जिसके लेखक हैं इंसा अल्लाह खां। अगला प्रश्न है, ठूठा आम के रचनाकार कौन है? तो ठूठा आम के रचनाकार भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। और हम लेकर आपको चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न, दसवां प्रश्न, जहाज का पंछी एवं भूले बिसरे चित्र के रचनाकारों के नाम। तो देखिए, जहाज का पंछी एक उपन्यास है और इसके जो रचनाकार हैं इलाचंद्र जोशी हैं और भूले बिसरे चित्र ये भी उपन्यास है और इसके उपन्यासकार भगवती चरण उपाध्याय वर्मा है, भगवती चरण वर्मा है। आ रहा है अगला प्रश्न, तो देखिए अगला प्रश्न, तीसरा सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तीसरा सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ उनसठ में। अगला प्रश्न है, तार सप्तक के संपादक का नाम लिखिए। अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अगला प्रश्न है, कामायनी के रचनाकार का नाम। तो कामायनी के रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। एक महाकाव्य है कामायनी जयशंकर प्रसाद की। अगला है, विनय पत्रिका किस काल की रचना है? तो विनय पत्रिका भक्ति काल की रचना है, जिसके रचयिता तुलसी दास जी हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्र कवि का सम्मान किसे प्राप्त है? तो राष्ट्र कवि का सम्मान मैथिली शरण गुप्त को प्राप्त है। प्रयोगवादी कवियों के नाम लिखिए। प्रमुख कवि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हैं। गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, गिरिजा कुमार माथुर हैं, धर्मवीर भारती हैं, भारत भूषण अग्रवाल हैं, नरेश सक्सेना इत्यादि। ये प्रयोगवादी कवियों के नाम हैं। अगला है, संसद से सड़क तक के रचनाकार का नाम लिखिए। संसद से सड़क तक के रचनाकार का नाम लिखिए। धूमिल, जिनका पूरा नाम सुदामा पांडे हैं, इनका उपनाम धूमिल है। वीरगाथा काल के कवियों के नाम लिखिए तो देखिए महत्वपूर्ण नाम है नरपति नाल, चंदबरदाई, जगनिक, दलपति विजय। तो ये महत्वपूर्ण नाम आपके सामने हैं। ये वीरगाथा काल के कवि हैं।
जो राजाओं के दरबारी कवि होते थे वही हैं। अब हम चल रहे हैं आपको लेकर के अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। तीसवां प्रश्न, छायावाद की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। प्रकृति का मानवीकरण एवं प्रेम वेदना की अभिव्यक्ति, ये छायावाद युग की प्रमुख विशेषता है। पल्लव किसकी रचना है? सुमित्रा नंदन पंत की ये महत्वपूर्ण रचना है पल्लव। रीतिकाल की प्रमुख रचना, तो रीतिकाल की प्रमुख रचना है विहारी सतसई। अगला प्रश्न है, छायावादी युग के दो कवियों के नाम लिखिए। तो छायावादी युग के आज़ादी का समय था, उसी समय की बात है ये। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, ये छायावादी युग के प्रमुख कवि हैं। ये काल था 1925 से लेकर 1940 तक। रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचना, तो रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचना है उर्वशी, कुरुक्षेत्र, रेणुका, धूप और छांव, रश्मिरथी। रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचनाएं आपके सामने। अगला प्रश्न है, आधुनिक युग की मीरा किसे कहते हैं? तो आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा है। आधुनिक युग की मीरा का नाम है महादेवी वर्मा। हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य चंद बरदाई द्वारा रचित पृथ्वी रासो, पृथ्वीराज रासो, चंद बरदाई द्वारा रचित पृथ्वीराज रासो। अगला प्रश्न है, रीतिकाल के अन्य, रीतिकाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? श्रृंगार काल। रीतिकाल को श्रृंगार काल के नाम से जाना जाता है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, सूफी काव्यधारा के दो कवियों के नाम लिखिए। जैसी रचना है पद्मावत, मंझन रचना है मधुमालती। तो प्रमुख कवि हैं सूफी काव्यधारा के जायसी और मंझन, जिनकी रचनाएं भी इस प्रश्न में है, उत्तर में है। सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए। सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख रचनाएं आपके सामने चिदम्बरा, पल्लव, कला और बूढ़ा चाँद, ग्रंथि, गुंजन, युगांत, ये प्रमुख रचनाएं हैं सुमित्रा नंदन पंत की। सूरदास की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए। तो देखिए सूरदास की प्रमुख रचनाएं आपके सामने सूर सागर, साहित्य लहरी, नल दमयंती, सूर सरावली, ये सब सूरदास की प्रमुख रचनाएं हैं। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए अगला प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। अगला प्रश्न भी आपके सामने आ ही गया। तो देखिए अगला प्रश्न ये आपके सामने है। तीसवां प्रश्न है आपके सामने, महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं क्या हैं? महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं क्या हैं? निर्जा, रश्मि, निहार, दीपशिखा, अग्निरेखा, नीलांबरा आदि ये प्रमुख रचनाएं हैं महादेवी वर्मा की। अगला प्रश्न, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृगनयनी में कौन सा रस है? इन पंक्तियों में कौन सा रस है? इसमें करुण रस है। जब सीता मैया को रावण उठा ले जाता है जंगल से, छल कपट से, तो वहीं राम और लक्ष्मण कहते हैं, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, हे खग मृग, हे पंछी मृग, हे पर्वत, तुम देखी सीता मृगनयनी, आपने सीता को अपनी आंखों से देखा है। बत्तीसवां प्रश्न है, हंसी हंसी भांजे देख दुल्हा दिगंबर को, पाहुनी जय आमय हिमाचल के उछाव में कौन सा रस है? भगवान शिव अपने बारात के साथ आते हैं माँ पार्वती के घर, तो उस समय का ये दृश्य है। तो इसमें हास्य रस है क्योंकि उसमें एक से एक बाराती थे, राक्षस, नाग, तमाम भूत, बैताल, ये सब क्या थे उसमें बाराती थे। उसको देखकर गांव वाले परेशान थे और हंस रहे थे कि कैसे बाराती हैं माँ पार्वती के विवाह में। तैंतीसवां प्रश्न है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो में कौन सा अलंकार है? पायो जी मैंने राम रतन धन पायो रूपक अलंकार है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, जब दोनों उपमा उपमेय एक होता है तो वहाँ रूपक अलंकार होता है। अगला प्रश्न है, सोहत ओढ़ सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। मानव कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार है। मानव मानहि, इस प्रकार के प्रश्न शब्द आए तो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अगला है पैंतीसवां प्रश्न आपके सामने, दोहा छंद के प्रथम एवं तृतीय चरणों में कितनी मात्राएं होती, याद रखिए ये सब प्रश्न आने वाले हैं, रट लीजिए, दोहरा लीजिए, अभ्यास कर लीजिए। तो दोहा छंद के प्रथम एवं तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। सोरठा के प्रथम एवं तृतीय चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोरठा छंद के प्रथम एवं तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। अगला प्रश्न है, सहयोग शब्द में उपसर्ग तो सह उपसर्ग क्या सह है, अनुशासन में उपसर्ग अनु। अब हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न आपके इंतजार में। महत्व शब्द में प्रत्यय है, महत्व शब्द में प्रत्यय है त्वय, यानी अंत में जो अक्षर लगे रहते हैं। सजावट में प्रत्यय, सजावट में प्रत्यय वट, ठीक है, त्वय। माता पिता में कौन सा समास है? माता पिता में द्वंद्व समास है, दोनों का महत्व समान है, इसलिए द्वंद्व समास, माता पिता, ठीक। त्रिफला में कौन सा समास है? जहाँ संख्या का बोध होता है यहाँ द्विगु समास होता है, याद रखिए, जहाँ संख्या का बोध हो वहाँ द्विगु समास होता है। दूध का तत्सम रूप क्या है? दूध का तत्सम रूप दुग्ध। कुआं का तत्सम रूप क्या है? कूप। मंदाकिनी, भागीरथी, देवनदी किसके पर्यायवाची हैं? गंगा के। मंदाकिनी, भागीरथी, देवनदी किसके पर्यायवाची? गंगा के। इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? इत्यादि शब्द में इति धनादि यण संधि है। इति धनादि यण संधि। अभ्युदय का संधि विच्छेद अभिधन उदय, अभिधन उदय। नदी शब्द का द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप होता है नदी। याद रखिए आने वाले प्रश्न board exam 2024 में। मधु शब्द का षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप मधुना। पठति पठ्य धातु का कौन सा रूप है? लट लकार एक वचन प्रथम पुरुष। तो ये हुए महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। अब हम आपको लेकर चलते हैं वर्णनात्मक प्रश्नों की ओर। तो देखिए वर्णनात्मक प्रश्न आपके इंतजार में। खंड ब वर्णनात्मक प्रश्न, इसके लिए कॉपी मिलेगी, प्रश्नों का आंसर उसी में लिखना होगा। अभी तक जो हमने 50 प्रश्न बताए उसमें से 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपको मिलेंगे। तो अब देखते हैं वर्णनात्मक प्रश्न। निम्नलिखित में से किसी एक गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। 6 नंबर का है दो धन दो धन दो बराबर छः। तो देखिए, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहों के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी।
ये है गद्यांश, दो गद्यांश दिए रहेंगे, दोनों में से आपको एक ही देना है। यहाँ अभ्यास के लिए हमने दोनों का उत्तर बताया है। तो देखिए पहला गद्यांश पर आधारित प्रश्न क्या है। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, इसका संदर्भ लिखना है। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ये जो रेखांकित अंश है उसकी व्याख्या करना है। कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है, इस बात को भी बताना है। तो देखिए संदर्भ पहले देखते हैं। इस पद्यांश का इस गद्यांश का संदर्भ क्या है। सॉरी, ये गद्यांश है, पद्यांश नहीं। तो संदर्भ देखिए, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। जो प्रस्तुत गद्यांश है हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। इतना लिख देंगे, आपको दो नंबर मिल जाएगा। अब लिखा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी। इसकी हमें व्याख्या करनी है। तो देखिए, यदि किसी नौजवान पुरुष की खराब संगति मित्रता किसी दुष्ट पुरुष से होगी तो वह क्षय रोग के समान होगी, जो उसके शरीर के साथ साथ उसकी बुद्धि को भी भ्रष्ट कर देगी। वह दिन प्रतिदिन विनाश के गड्ढे में गिरता चला जाता है, अर्थात उसकी उन्नति रुक जाती है। ये हुआ रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर से देख सकते हैं, यदि किसी नौजवान पुरुष की खराब संगति मित्रता किसी दुष्ट पुरुष से होगी तो वह क्षय रोग के समान होगी, टीबी जो उसे अंदर अंदर खा जाएगी, जो उसके शरीर के साथ साथ उसकी बुद्धि को भी क्या कर देगी, भ्रष्ट कर देगी। वह दिन प्रतिदिन विनाश के गड्ढे में गिरता चला जाता है, अर्थात उसकी उन्नति रुक जाती है। अब इसमें है कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर, कुसंग अर्थात खराब संगति का प्रभाव बहुत ही विनाशकारी होता है। यह बुद्धि के साथ साथ आचरण को भी नष्ट कर देता है। कुसंग के प्रभाव में अच्छे बुरे उचित अनुचित में भेद नहीं कर पाता है, जबकि अच्छी संगति का प्रभाव व्यक्ति के आचरण को निखारता है, उसके व्यक्तित्व को ऊंचाइयों पर ले जाता है। उस उचित अनुचित में व्यक्ति भेद कर अच्छे कर्मों को करता है। यदि उसकी संगति अच्छी है तो जो अच्छा व्यक्ति होगा उसके आचरण को निखारता है, बनाता, अच्छा करता है, उसके व्यक्तित्व को ऊंचाइयों पर ले जाता है। और अनुचित उचित क्या है उसमें वो भेद कर पाता है अच्छे व्यक्ति के कारण। ते हुआ कुसंग और अच्छी संगति में अंतर। अब देखिए आगे आपके सामने दूसरा गद्यांश, ये एक नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत है जो अनंत काल से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संपूर्ण देश में बहता रहा है और कभी कभी मूर्त रूप होकर हमारे सामने आता रहा। यह हमारा सौभाग्य रहा कि हमने ऐसे ही एक मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते हंसते रोते भी देखा और जिसने अमृत की याद दिलाकर हमारी सूखी हड्डियों में नई मज्जा डाल हमारे मृतप्राय शरीर में नए प्राण फूंके और मुरझाए हुए दिलों को फिर से खिला दिया। ये दूसरा गद्यांश है। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, मानव के लिए क्या नैतिक कर्तव्य है। तो देखिए इस गद्यांश का संदर्भ, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संकलित सॉरी प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के खंड गद्य खंड में संकलित भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक राजेंद्र प्रसाद हैं। यानी ये जो गद्यांश दिया गया है ये हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक जो हैं राजेंद्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। अब है रेखांकित अंश की व्याख्या। तो ये रेखांकित अंश है, तो इसकी व्याख्या देखते हैं। लेखक कहता है कि हमारे देश में नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत बहुत ही पुराना है जो सदियों से चला आ रहा है। लेखक यानी राजेंद्र प्रसाद जी कहते हैं कि हमारे देश में नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत बहुत पुराना है जो सदियों से, जो कई वर्षों से, हजारों वर्षों से चला आ रहा है। नैतिकता और आध्यात्मिकता हमारे बीच में साकार रूप से चलता फिरता और देखा जा सकता है। क्या नैतिक है, क्या आध्यात्मिक है, ये साकार रूप में चलता फिरता है। यदि प्रवाह हमें अमृत की, यही प्रवाह हमें अमृत की याद दिलाकर हमारे मृतप्राय शरीर में ऊर्जा का संचार कर, नैतिकता और आध्यात्मिकता के द्वारा ही हमारे शरीर के अंदर ऊर्जा का संचार होता है। जैसे महात्मा गांधी ने भारत को उसकी अमरता का याद दिलाकर शिथिल पड़े भारतीयों की उनकी आज़ादी का उमंग भरा, जिससे लोगों में आशा का संचार हुआ। अंग्रेजों से लोग डरे हुए थे, लेकिन महात्मा गांधी ने हजारों वर्षों से जो हमारी नैतिकता आध्यात्मिकता है उसको याद दिलाकर लोगों के अंदर ऊर्जा का संचार भरा, जिससे लोग आज़ादी के लिए उन्मुक्त हो उठे। अब इसमें अंतिम प्रश्न है, मानव के लिए क्या नैतिक कर्तव्य है? तो मानव समाज में होने वाली बुराइयों को नैतिकता और आध्यात्मिकता के आधार पर दूर करना चाहिए। क्या अच्छा और क्या खराब हमारे समाज के लिए वह लोगों को बताएं, जिससे समाज उन्नत की ओर बढ़ सके। ये मानव का नैतिक कर्तव्य है। यानी क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसकी सोच ही मानव का नैतिक कर्तव्य है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या समाज के लिए, देश के लिए अच्छा है, वह यदि हमारे अंदर आता है तो ही हमारी नैतिकता होती है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न यानी दूसरे वर्णनात्मक प्रश्न की तरफ, जो पद्यांशों पर आधारित होगा। ये गद्यांश था, पद्यांशों पर आधारित होगा। दूसरा, निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश पर आधारित सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर दो पद्यांश हैं, क और ख के रूप में। ये भी छह नंबर का है। तो देखिए क्या पद्यांश है। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगुगिरी लंघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुन गूंगो पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय बार बार बंदे तिह पाई। उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। किसकी कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है? तो देखिए इस पद्यांश का संदर्भ। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित पद नामक कविता शीर्षक से लिया गया है। इसके रचयिता कवि सूरदास हैं। यानी यह जो पद्यांश है हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित पद नामक कविता शीर्षक या नामक पाठ से लिया गया है। और इसके जो रचनाकार हैं, रचयिता हैं, कवि सूरदास, महाकवि सूरदास हैं। अगला प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो ये रेखांकित अंश है, तो देखिए व्याख्या, मैं भगवान कृष्ण के कमल के समान चरणों की वंदना करता हूँ। मैं भगवान कृष्ण के कमल के समान चरणों की वंदना करता हूँ, जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पहाड़ के आर पार चला जाता है और अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा व्यक्ति सुनने लगता है, जबकि गूंगा व्यक्ति बोलने लगता है और गरीब आदमी सिर छतरी लगाकर चलने लगता है, अर्थात धनवान हो जाता है। तो आप देख रहे हैं भगवान कृष्ण के कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पहाड़ को भी लांग जाता है, अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा जो सुनने लगता है, गूंगा बोलने लगता है, गरीब अमीर हो जाता है। उन्हीं करण कमल चरणों की मैं वंदना करता हूँ। अब क्या है इसमें, किसकी कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है? तो देखिए तीसरा का आंसर, भगवान श्री कृष्ण की कृपा से व्यक्ति सुन और बोल सकता है। तो ये छह नंबर हुए आपके। अब अगला पद्यांश आपके सामने, पुरते निकसी रघुवीर बधु धरी धीर धयो मग में डग द्वय। झलकी भरी भाल कनि जल की पुट सूख गए मधुराधर वय। फिर बूझती है चलनो अब केतिक पण कुटी करिहों कित वय। तिय के लखी आतुरता पिय की अखिया चरु अति चारु चली जल चय। तो इसमें भी है उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, उपयुक्त पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। तो ये तीन प्रश्न हैं, दो दो नंबर के प्रत्येक हैं। तो देखिए, प्रस्तुत पद्यांश पहले का प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित वन पथ पर नामक कविता शीर्षक से ली गई है। इसके रचयिता महाकवि तुलसीदास जी हैं। ठीक है, यानी खा काव्यखंड के संकलित वन पथ पर नामक कविता शीर्षक से ली गई, इसके रचयिता महाकवि तुलसीदास जी हैं। अब देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या, तो उसका आंसर, राम लक्ष्मण तथा सीता जी अयोध्या नगर से निकलकर थोड़ी दूर चले ही थे कि महलों में पली बड़ी सीता जी थक जाती हैं। जब कैकेयी के कारण राम को वनवास होता है तो उनके साथ लक्ष्मण और सीता मैया भी चल पड़ती हैं, लेकिन सीता मैया महलों में पली बड़ी होती हैं और जब वो चलती हैं, थक थोड़ी दूर चलती हैं तो थक जाती हैं। लगातार चलने के कारण उनके मस्तिष्क पर पसीने के बूंदें दिखाई देने लगती हैं। वो जब लगातार चलती हैं तो गर्मी के कारण उनके माथे पर पसीने दिखाई देने लगते हैं। उनके दोनों कोमल और सुंदर होठों पर प्यास आ जाती है, अर्थात प्यास के कारण ओठ सूख जाते हैं। अब है उपयुक्त पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए, यानी सारांश हमें लिखना है। तो देखिए, कैकेयी के कारण जब राम लक्ष्मण और सीता जी अयोध्या से निकलकर कुछ दूरी पर पहुंचते हैं तो देखा जाता है माँ सीता के थकान आ जाती तथा उनके होठ प्यास से सूख जाते हैं। फिर वे लोग मुरझा कर चलते हैं और कहते हैं कि किसकी कुटिया में आराम करें। तो इसका आशय है। अब हम आपको लेकर चलेंगे तीसरे प्रश्न की ओर। तो देखिए तीसरा प्रश्न आपका इंतजार कर रहा है। तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसी एक संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। जैसे अभी तक हिंदी था, अब संस्कृत है। वाराणस्या प्राचीन काल देव गेहे गेहे विद्या दिव्य ज्योतिः घोतते अधुनाडपि अत्र संस्कृत वाग्धारा सततं प्रवहति जनानां ज्ञानं च वृद्धयति। अत्र अनेके आचार्या मूर्धन्या विद्वांसः विद्वानः वैदिक वाङ्मयस्य अध्ययने अध्यापने च इदानीं निरताः। न केवलं भारतीया अपितु वैदेशिकाः गीर्वाण वाण्या अध्ययनाय अत्र आगच्छन्ति, निःशुल्क च विद्या गृह्णन्ति। अत्र हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ इत्र तत्र विश्वविद्यालय सन्ति। एषु नवीनानां प्राचीनानां च ज्ञान विज्ञान विषयाणाम् अध्ययनं प्रचलति। यानी इसका हमें इसका हिंदी में अनुवाद करना संदर्भ सहित, तो देखिए दो रहाएगा एक का करना होगा। अभ्यास के लिए हमने यहाँ पर लिखा है सब। तो देखिए संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी में संकलित संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया। ये इसका क्या हुआ, संदर्भ हुआ। तो आप इतना लिख देंगे तो आपको दो धन तीन यानी पाँच नंबर मिल जाएंगे। दो संदर्भ लिखने पर, तीन अनुवाद करने पर। तो देखिए अनुवाद आप, वाराणसी में प्राचीन काल से घर घर में विद्या का अध्ययन किया जाता है। आधुनिक समय में भी यहाँ संस्कृत वाणी की प्रवाह बोली जाती निरंतर बह रही है और लोगों को ज्ञानवान बनाती है। यहाँ अनेक श्रेष्ठ आचार्य विद्वान वैदिक साहित्य के अध्ययन में लगे रहते हैं। केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी लोग भी संस्कृत के अध्ययन में यहाँ आते हैं तथा बिना किसी बिना किसी शुल्क के विद्या को ग्रहण करते हैं। यहाँ हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय तथा काशी विद्यापीठ तीन विश्वविद्यालय हैं जिनमें नवीन और प्राचीन विद्याओं का अध्ययन चलता रहता है। तो इसका ये अनुवाद हुआ, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं और अभ्यास। अगला है आपका ख दुर्मुख द्वितीया कशा कसाघात दुर्मुख पुनः ताड़यति ताड़ित चंद्रशेखर पुनः पुनः भारतं जयतु इति वदति। एवं च पंचदश कसाघातैः ता, ताडितः यदा चंद्रशेखर कारागारात् मुक्त वै आगच्छति तदैव सर्वे जना तं परितः वेष्टयन्ति। वह बालक तस्य पादयो पतन्ति च माला भी अभिनंदन। यानी इसका भी हमें संदर्भ सहित दो दिया गया, एक ही का करना होता है। अभ्यास के लिए हमने यहाँ पर दिया है। तो देखिए इसका संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी में संकलित संस्कृत खंड के देशभक्त देशभक्त चंद्रशेखर नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, अनुवाद देख सकते हैं। दुर्मुख अंग्रेज सिपाही दोबारा मारता है, किंतु चंद्रशेखर जी बार बार भारत माता की जय बोलते हैं। उन्हें पंद्रह कोड़े मारे जाते हैं। जब चंद्रशेखर कारागार से छुटकर आते हैं तो लोग उन्हें चारों ओर से घर घेर लेते हैं। बहुत नौजवान बालक उनके चरणों में गिरते हैं और उनका मालाओं से अभिनंदन करते हैं। तो आप ये देख सकते हैं, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना पाँच नंबर का होता है और ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये इसका संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न। चौथा, निम्नलिखित में से किसी एक संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। दो दिया रहेगा, एक करना होगा। ये पाँच नंबर का ये भी है आपके सामने। तो देखिए पहला, मरणम मंगलम यत्र विभूतिस्य विभूषणम कौपीन यत्र कौशेयम सा काशी के मीयते। तो देखिए इसका संदर्भ क का। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी में संकलित संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, तो इसका अनुवाद ये लिखेंगे दो नंबर, अनुवाद करेंगे तीन नंबर। देखिए अनुवाद, जहाँ मरना भी कल्याणकारी है, जहाँ भस्म भी आभूषण है, जहाँ लंगोट भी रेशमी होती है, उस काशी को किस किससे मापा जा सकता है? यानी उसका वर्णन हम अवर्णनीय है, अर्थात काशी बेजोड़ है, कहने का अर्थ है। दूसरा है नीर क्षीर विवेक हंसलस्य त्वमेव तनुश्चे चेत विश्व स्मिन धुनाध्य कुलव्रतम पालयिष्यति कह। तो देखिए इसका संदर्भ, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी में संकलित संस्कृत खंड के अन्योन शक्ति विलास नामक पाठ से लिया गया है। अन्योन शक्ति विलास नामक पाठ से लिया गया है। देखिए इसका अनुवाद, हे हंस, यदि तुम भी जल और दूध का विवेचन करने में आलस करते हो तो अब संसार में कौन दूसरा व्यक्ति अपनी कुल की मर्यादा का पालन करेगा, अर्थात न्याय करेगा। कहने का अर्थ है इसके द्वारा न्याय करने वाले व्यक्तियों के बारे में कहा गया है, यदि आप आलस करेंगे तो इस संसार का, इस समाज का कल्याण कैसे होगा, वो हंस के माध्यम से कहा गया है। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्नों की तरफ। तो देखिए अगले प्रश्न आपका इंतजार कर रहे हैं। लिखा है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए।
अपने पठित खंड काव्य, जो भी खंड काव्य आपका पढ़ाया जाएगा उसमें से तीन नंबर आएगा, तो उसको तैयार रखिए, आसानी से तीन नंबर आप ले लेंगे। थोड़ा सा एक बार भी पढ़े रहेंगे खंड काव्य जो पढ़ाया जाता है, क्योंकि हर ज़िले में अलग अलग खंड काव्य पढ़ाए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर दिए गए हैं, हमने एकदम मुख्य दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। लेखक का जीवन परिचय लिखेंगे तीन नंबर, एक प्रमुख रचना को उल्लेख करेंगे दो नंबर है, कुल पाँच नंबर। तो इन्हीं तीनों में से आ सकते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, ये हैं महत्वपूर्ण हैं। फिर दिया है पाँच नंबर का दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो देखिए इनको तैयार रखिए बुक से, अपने नोटबुक से। आने वाले हैं आपके board exam में कवि का जीवन परिचय और यहाँ पर यहाँ पर लेखक का जीवन परिचय, यहाँ कवि का, दोनों मिलाकर दस नंबर का तुलसीदास, मैथिली शरण गुप्त, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, ये महत्वपूर्ण है जो आपको अधिक से अधिक अंक दिलाएंगे board exam में। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए अगला प्रश्न सातवां महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने। अपनी पाठ्यपुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखे जो इस प्रश्न पत्र में न आया। कम से कम दो तीन श्लोक याद कर लीजिएगा, दो नंबर का रहेगा। जो किताब में आया रहे आया रहेगा उसको मत लिखिएगा, उसके अलावा जो याद रहेगा आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्न को उत्तर दीजिए, यानी दो का उत्तर संस्कृत में ही देना है, दो दो नंबर का है, कुल मिलाकर चार नंबर का केवल दो का है। हमने अभ्यास के लिए चारों का उत्तर लिख दिया है। वाराणसी कस्या, वाराणसी कस्या नद्या कूले स्थित, यानी वाराणसी किस नदी के किनारे स्थित है? तो देखिए वाराणसी गंगया कूले स्थिता। चंद्रशेखर स्वगृहम किम अवत, यानी चंद्रशेखर स्वगृहम अपने घर को क्या कह, जब उनसे पूछा जाता है कि आपका घर क्या है तो उन्होंने बताता है चंद्रशेखर कारागारम स्वयं गृहम अवदत, यानी वो कहते हैं कारागार। जब सिपाही, अंग्रेज सिपाही उन्हें पकड़ते हैं कि आपका घर कहाँ है तो उन्होंने कहते हैं मेरा घर कारागार है, जेल है। भारतीय संस्कृत की दृश्य अस्ति, भारतीय संस्कृत सदा गतिशीलता वर्तते, ये भारतीय संस्कृत सदा क्या है, गतिशील होती है। गुरु भूमे गुरुता किम अस्ति, माता भूमे गुरुतः अस्ति, यानी भूमि से तुलना महत्व माता का होता है। तो ये आठवां प्रश्नों का आंसर है। और प्रश्नों के साथ साथ आप इनके आंसर को भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए अंतिम प्रश्न जो आएगा नौ नंबर का, तो इन निबंधों को आप तैयार रखिए। इन्हीं निबंधों में से आएगा नौ नंबर का। तो ये निबंध आपके सामने है। विद्यालय में अनुशासन का महत्व, भ्रष्टाचार कारण और निवारण, जनसंख्या वृद्धि एक अभिशाप, राष्ट्रीय एकता का महत्व, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तैयार रखिए, आने वाले हैं board exam 2024।